नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सात जिलों में आज से होगी पहली से आठवीं की ऑफलाइन पढ़ाई। Jharkhand के सात जिलों में पहली से आठवीं कक्षा तक के सरकारी और निजी स्कूल में बच्चों की ऑफलाइन पढ़ाई सोमवार से शुरू हो जाएगी। ये जिले Ranchi, बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, देवघर, चतरा, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां हैं। इन जिलों में स्कूल खोलने की तैयारी पूरी कर ली गई है। 16 मार्च 2020 के बाद पहली बार छठी तक के बच्चे स्कूल में ऑफलाइन पढ़ाई कर सकेंगे। इन जिलों में नौवीं से बारहवीं की ऑफलाइन पढ़ाई चार फरवरी से ही शुरू कर दी गई थी। साफ सफाई और सैनिटाइजेशन का कार्य पूरा कर दिया गया है। सरकारी नौकरी में महिलाओं को आरक्षण देने पर Jharkhand सरकार विचार करेगी, रामेश्वर उरांव। Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। सरकारी नौकरी में महिलाओं को आरक्षण देने पर भी विचार किया जाएगा। इसके लिए सरकार से बात होगी। जेपीएससी, जेएसएससी समेत अन्य नियुक्तियों में महिलाओं के उत्तीर्ण होने का अंक एसडीएससी के समतुल्य करने पर भी उन्होंने सहमति जताई। यह रविवार को प्रेस क्लब में लिव फाउंडेशन, विश्व युवक केंद्र और प्रेस क्लब की ओर से एक सेमिनार को संबोधित कर रहे थे। डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि बेटियों को अच्छी शिक्षा दे, बेटा और बेटी को समानता बरतने की शुरुआत घर से ही होनी चाहिए, तभी समाज में भी समानता आएगी। आदिवासियों पर अत्याचार बर्दाश्त नहीं, अर्जुन मुंडा। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि आदिवासियों पर अत्याचार बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कथित तौर पर पुलिस के अत्याचार के कारण जेल हिरासत में एक आदिवासी युवक की मौत हो गई थी। केंद्रीय मंत्री उसके परिजनों से मिलने पुरुलिया आए थे। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और आदिवासी मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा रविवार को पुरुलिया जिले के बाघमुंडी थाना क्षेत्र के रविडीह गांव पहुंचे। श्री मुंडा ने मारे गए युवक शिकारी मुंडा के परिवार के लोगों से बातचीत की और उनकी मौत के बारे में पूरी जानकारी ली। Jharkhand में जल्द होगी छब्बीस हजार शिक्षकों की बहाली। मंत्री श्री महतो ने कहा है कि Jharkhand में पहली बार इतना बड़ा बजट आया है। शिक्षा विभाग में ग्यारह पॉइंट पाँच हजार करोड़ का बजट है। सरकार शिक्षा को बेहतर करने में हर दिशा पर पहल कर रही है। सभी जिले में एक, सभी प्रखंड में एक तथा सभी पंचायत में एक मॉडल स्कूल बनेगा, जिसमें छात्राओं के लिए हॉस्टल का निर्माण होगा। बच्चों के लिए बस सेवा मिलेगी। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में बच्चों की शिक्षा जो बाधित हुई, उसकी पूरी भरपाई करना संभव नहीं होगा, बावजूद हम लोग प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पारा शिक्षकों की समस्या का समाधान हम लोगों ने कर दिया, बढ़े हुए वेतनमान का भुगतान भी हो गया। छब्बीस हजार शिक्षकों के रिक्त पद को मार्च अप्रैल तक भरने जा रहे हैं। साठ हजार शिक्षकों के पद सृजन को लेकर प्रक्रिया जारी है।
Jharkhand में 1932 का खतियान ही होगा लागू, मंत्री जगरनाथ महतो। सभी लोग जानते हैं कि Jharkhand में 1932 का ही खतियान लागू होगा, इसलिए सभी चाहते हैं कि बहती गंगा में हाथ धो ले। लोगों को दिखाने के लिए दूसरे दल के लोग ऐसा कर रहे हैं। जनता को दिखाना चाहते हैं कि हमारा भी इसमें सहयोग है। उन्नीस सौ पचासी में भी इन लोग रहे, अब उन्नीस सौ बत्तीस में भी हैं। उक्त बातें राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने बोकारो जिला अंतर्गत भंडारी दी स्थित अपने आवासीय कार्यालय में बातचीत में कही। मंत्री ने कहा कि 1932 की मांग बिल्कुल जायज़ है। जब हम बिहार में थे तभी 1932 के खतियान के आधार पर ही हमारा जाति, आय और आवासीय निर्गत होता था, आज भी हो रहा है। जब बिहार सरकार ने 1932 के खतियान को आधार माना था और अब हम बिहार से अलग हो गए हैं तो 1985 किस आधार पर होगा। Ranchi में नहीं दिखा बंद का असर, पुलिस ने निकाला फ्लैग मार्च। अखिल भारतीय भोजपुरी मगही मैथिली अंगिका मंच के द्वारा बुलाए गए बंद का राजधानी में कोई असर दिखने को नहीं मिला। दुकानें खुली रही, सड़कों पर अन्य दिनों की तरह आवाजाही चल रही, वहीं ऑफिस बाजार पर भी कोई असर नहीं पड़ा। हालाँकि प्रतीकात्मक रूप से बंद के समर्थन में कुछ लोग जरूर अल्बर्ट एक्का चौक पर जुटे। दुकानदारों को बंद में सहयोग करने को कहा। समर्थकों के जाने के बाद फिर से अपनी दुकान खोल ली। उधर राजधानी के आसपास के इलाकों में पुलिस चप्पे चप्पे पर तैनात रही। राजधानी Ranchi के अलग अलग इलाकों में फ्लैग मार्च निकाला गया। सात मार्च के बाद पेट्रोल डीजल के दाम में दस रुपए की वृद्धि। क्रूड ऑयल की कीमत में जोरदार उछाल का असर जल्द ही पेट्रोल डीजल के घरेलू बाजार पर देखने की आशंका व्यक्त की जा रही है। फिलहाल तो इनके मूल्य स्थिर हैं, लेकिन आने वाले कुछ दिनों में इनकी कीमतों में 10 से 12 रुपये प्रति लीटर वृद्धि की आशंका व्यक्त की जा रही है। हालाँकि क्रूड ऑयल की कीमतों में उछाल के बाद भी देश में पेट्रोल और डीजल के मूल्य 4 नवंबर 2021 से लगातार स्थिर है। Jharkhand के आठ जिले कोरोना मुक्त। Jharkhand में तीसरी लहर के बाद कोरोना संक्रमण के मामले लगातार कम होते जा रहे हैं। राज्य के आठ जिले ऐसे हैं जहां कोरोना के एक भी एक्टिव मामले नहीं है, मतलब ये जिले कोरोना मुक्त हो गए। इन जिलों में देवघर, dumka, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, पलामू, रामगढ़ और साहेबगंज जिला शामिल हैं। रामगढ़ में शुक्रवार को एक एक्टिव केस था, मगर हेल्थ विभाग की ओर से शनिवार की रात जारी किए गए आंकड़े के अनुसार ये मरीज रिकवर हो गए। इधर राज्य में अब तक 248 एक्टिव केस ही हैं। पाकुड़ जिला के युवाओं के लिए वायुसेना की बहाली में स्थानीय को मौका। पाकुड़ के युवाओं को वायुसेना में बहाली का मौका मिलेगा। इसी के तहत एयरफोर्स के अधिकारियों ने जिला प्रशासन के अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में वरुण रंजन के अलावा एयरफोर्स के 10 वायु सैनिक चयन केंद्र पटना, बिहटा के विंग कमांडर एपी रेड्डी ने जिले के अधिकारियों के साथ कई मुद्दों पर चर्चा की। इस दौरान wing commander AP Reddy, sergeant Rakesh एवं कारपोरल ए ए तोमर ने वायुसेना की आगामी बहाली को लेकर जानकारी दी। जिला से अधिक से अधिक छात्रों का एयरफोर्स में आवेदन कराने, ज्वाइनिंग के तरीके, गरुड़ फोर्स सहित अन्य तरह की जानकारी दी गई। Jharkhand में कोरोना के 20 नए केस मिले हैं, जबकि 38 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ इक्यावन है। भारत में सत्रह सौ उन्नीस नए केस मिले हैं, जबकि चार हज़ार बावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौवन हज़ार नौ सौ इकतालीस है। Jharkhand में सात वर्ष बाद फार्मासिस्ट, एएनएम, तकनीशियन की बहाली। राज्य में सात साल बाद पारा मेडिकल कर्मियों की नियुक्ति दोबारा शुरू होगी। Pharmacist, ANM, lab technician, x-ray technician आदि के पदों पर नियुक्ति के लिए नियमावली में संशोधन अंतिम चरण में है। नियमावली पर कैबिनेट की स्वीकृति मिलने के बाद नियुक्ति की अनुशंसा Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को भेजी जाएगी। संशोधित नियमावली में जहां पूर्व से निबंधन पर कार्यरत पारा मेडिकल कर्मियों को वेटेज देने की तैयारी की जा रही है, वहीं इसकी प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने हेतु सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए Jharkhand से मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट उत्तीर्ण होना अनिवार्य किया जा रहा है। Jharkhand में ग्रामीण पेयजल आपूर्ति योजनाओं की होगी निगरानी। जल जीवन मिशन के तहत Jharkhand में चल रही अठारह हज़ार चार सौ इक्यावन करोड़ की ग्रामीण जलापूर्ति योजनाओं की गुणवत्ता की जांच इसी माह मार्च से थर्ड पार्टी एजेंसी करेगी। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग की ओर से एजेंसी का चयन कर लिया गया है। अंतिम प्रक्रिया पूरी की जा रही है। इस माह से थर्ड पार्टी एजेंसी पेयजल आपूर्ति योजना में उपयोग होने वाले उपकरणों, उसकी गुणवत्ता और सुरक्षा के उपाय समेत कार्य में लगे कर्मियों के मानदेय पर भी नजर रखेगी। केंद्र सरकार के जल शक्ति मंत्रालय के निर्देश पर थर्ड पार्टी एजेंसी का चयन किया गया है। सरायकेला गोदाम में दो पॉइंट छः जीरो करोड़ के चावल की फर्जी एंट्री। एफसीआई से संबद्ध बिहार स्टेट वेयरहाउस कॉरपोरेशन के सरायकेला गोदाम में छियासी सौ सत्तर क्विंटल चावल की फर्जी एंट्री कर दी गई है। खुले बाजार में इसकी कीमत तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल की दर से करीब दो पॉइंट छः जीरो करोड़ रुपए होती है। इसे माँ देवरी राइस मिल का चावल बताया गया है। पिछले माह 20 से 24 फरवरी के बीच कुल 30 लॉट में चावल की ऑनलाइन फर्जी एंट्री की गई। मामला पकड़ में आने के बाद गोदाम अधीक्षक शैलेश कुमार सिन्हा ने इस मामले की लिखित शिकायत भारतीय खाद्य निगम मुख्यालय Ranchi के क्षेत्रीय प्रबंधक से की है।
भारत को चीन या पाकिस्तान से अकेले लड़नी होगी जंग। अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल में विदेश मंत्री रहे यशवंत सिन्हा ने कहा है कि अगर चीन या पाकिस्तान ने भारत पर हमला कर दिया तो उसे यूक्रेन की तरह अपनी लड़ाई खुद लड़नी होगी, कोई उसकी मदद के लिए आगे नहीं आएगा। नरेंद्र मोदी के घोर आलोचक यशवंत सिन्हा ने रूस के राष्ट्रपति पुतिन की तुलना उस ड्राइवर से की है जो किसी दुर्घटना की चिंता किए बगैर फराटे से अपनी कार किसी भी चौराहे पर दौड़ा दे। ढुकू सामुदायिक विवाह के सूत्र में बंधे 175 जोड़े। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने खूंटी में आयोजित ढुकू सामुदायिक विवाह कार्यक्रम को ऑनलाइन संबोधित करते हुए कहा कि हमारे समाज में कई सामाजिक समस्याएं हैं। गरीबी के कारण कई जोड़े शादी के बिना ही लिव इन रिलेशन में रहते हैं। ऐसी महिलाओं को ढुकू कहकर संबोधित किया जाता है। इस सामाजिक समस्या को समाप्त करने की कोशिश की जा रही है, यह प्रशंसनीय है। इसके लिए कोषांग का गठन किया जाना चाहिए। इससे पहले उन्होंने नव विवाहित जोड़ों को आशीर्वाद दिया और सफल वैवाहिक जीवन की शुभकामनाएं भी दी। बाबा मंदिर में होली की तैयारी शुरू। देवघर के बाबा मंदिर में होली की तैयारी शुरू हो गई है। 17 मार्च के देर रात एक बजकर तीस मिनट पर हरिहर मिलन होगा। वहीं होलिका दहन रात एक बजकर दस मिनट पर किया जाएगा। अंग्रेजी तारीख के अनुसार देखा जाए तो रात 12 बजे के बाद तारीख बदल जाएगा, यानी 18 मार्च को हरिहर मिलन और होलिका दहन किया जाएगा। इसके लिए भगवान हरि दोल मंच के लिए डोली पर दोपहर तीन बजे मंदिर के पश्चिम द्वार से प्रस्थान करेंगे। वहीं मंदिर में जलार्पण की व्यवस्था ढाई बजे तक ही चलेगी। बाबा मंदिर में दोपहर 12 बजे के बाद श्रद्धालु करा सकेंगे रुद्राभिषेक। बाबा मंदिर की व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए डीसी मंजूनाथ भजंत्री के निर्देश पर बाबा मंदिर सभागार में एसडीएम दिनेश कुमार यादव ने पंडा धर्मरक्षिणी सभा के साथ बैठक की। बैठक में रुद्राभिषेक से होने वाली परेशानियों पर भी चर्चा की गई। इसमें सर्वसम्मति से दिन के 12 बजे के बाद से ही रुद्राभिषेक कराने का निर्णय लिया गया। वहीं व्यवस्था को लेकर कमेटी द्वारा लगातार बैठक कर अपनी सामंजस्य को बनाए रखने पर भी सहमति बनी। बैठक में अध्यक्ष के अलावा महामंत्री कार्तिक भी उपस्थित थे। Jharkhand के छह जिलों में फाइलेरिया का कहर। Jharkhand के छह जिले गंभीर रूप से फाइलेरिया जैसी बीमारी की चपेट में हैं। यहाँ बड़ी संख्या में लोग इस बीमारियों से जूझ रहे हैं। अब सरकार ने इन छह जिलों में विशेष अभियान चलाने का निर्णय लिया है। इन जिलों में साहेबगंज, बोकारो, धनबाद, रामगढ़, गुमला और देवघर शामिल हैं। बता दें, सोमवार 7 मार्च से 12 मार्च तक इन छह जिलों में फाइलेरिया उन्मूलन अभियान चलाया जाएगा। राज्य कार्यक्रम अधिकारी vector borne disease doctor S N Jha ने रविवार को कहा कि राज्य सरकार ने वर्ष 2030 तक Jharkhand को फाइलेरिया रोग मुक्त बनाने का लक्ष्य रखा है।
नेतरहाट विद्यालय प्रवेश परीक्षा का परिणाम एक माह में घोषित। लातेहार स्थित राज्य के सबसे प्रतिष्ठित सरकारी विद्यालय नेतरहाट आवासीय विद्यालय में कक्षा छह में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा रविवार को संपन्न हो गई। विद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर संतोष कुमार सिन्हा के अनुसार परीक्षा पूरी तरह शांतिपूर्ण हुई तथा इसमें 80 प्रतिशत उपस्थिति रही। परीक्षा में शामिल होने के लिए लगभग 2000 छात्रों को प्रवेश पत्र जारी किए गए थे। प्राचार्य के अनुसार इस प्रवेश परीक्षा का परिणाम एक माह के भीतर जारी किया जाएगा। कोडरमा में एक्शन में दिखी केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री। केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री सह स्थानीय सांसद अन्नपूर्णा देवी और कोडरमा विधायक डॉक्टर नीरा यादव ने रविवार को कोडरमा के शहरी क्षेत्र से गुजरने वाली फ्लाई एश लदे वाहनों का परिचालन रोकने को लेकर अल्टीमेटम दे दिया। अहले सुबह Ranchi जाने के क्रम में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी की नज़र चंदवारा के पास कोडरमा थर्मल पावर स्टेशन से फ्लाई एश लोड कर रास्ते में धूल प्रदूषण फैलाती बड़ी संख्या में गुजरते डंपरों पर पड़ी। इसके बाद सांसद वहां से वापस छह किलोमीटर लौटकर झुमरी तिलैया सुभाष चौक पास पहुँची और कई ऐस लदे हाईवा को रोककर उन पर कार्रवाई करने का जिला के अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया। Ranchi में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना की समीक्षा। उप विकास आयुक्त Ranchi विशाल सागर की अध्यक्षता में समाज कल्याण से जुड़ी विभिन्न योजनाओं की समीक्षा की गई। उप विकास आयुक्त द्वारा प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, प्रखंड स्तर पर नियमित टीकाकरण, संस्थागत प्रसव एवं गर्भवती एवं स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए चलाई जा रही परियोजनाओं की समीक्षा करते हुए उचित दिशा निर्देश दिए गए। पोषण अभियान और जिले भर में आंगनबाड़ी केंद्रों के ढांचागत विकास को लेकर भी डीडीसी ने आवश्यक दिशा निर्देश दिए। ड्राइविंग के शौकीन युवाओं के लिए रोजगार के अवसर। Jharkhand की राजधानी Ranchi में ड्राइविंग की रुचि रखने वाले युवाओं को भारी वाहन चलाने का प्रशिक्षण जिला प्रशासन दिलाएगा। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। वित्तीय वर्ष 21-22 में जिला खनिज फाउंडेशन ट्रस्ट फंड से Ranchi के खलारी और बुढ़मू प्रखंड के अकुशल युवाओं को रोजगार के लिए हैवी मोटर, टिप्पर वाहन, लोडर और एक्सवेटर कैटेगरी के वाहन को चलाने का प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसके लिए उप विकास आयुक्त ने टेंडर जारी कर दिया है। चोर बन गए नेता, डकैत बन गए एमएलए मंत्री। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता पर होली का रंग चढ़ने लगा है। होली मिलन समारोह सह कवि सम्मेलन में उन्होंने क्या नेता क्या पुलिस सब पर काव्य के जरिए तंज कसा। उन्होंने नेता को चोर, एमएलए को डकैत और पुलिस को घूसखोर बताते हुए अपनी कविता पर खूब तालियां बटोरी। इस कार्यक्रम में शहर के कवियों को आमंत्रित किया गया था। सभी ने काव्य पाठ किया, मगर मंत्री जी के कविताओं ने होली मिलन के रंग को और चमकीला बना दिया। इस अवसर पर आम लोग और कवियों की टोली मंत्री जी की व्यंग्यात्मक काव्य पाठ का आनंद उठाए रहे।
लिव इन में रहने वाली महिलाओं के साथ भेदभाव गलत, राज्यपाल। राज्यपाल रमेश बैस ने इसे विडंबना माना है कि लिव इन रिलेशन में रहने वाली महिलाओं को ढुड़ुक से संबोधित कर उनके साथ भेदभाव किया जाता है। उन्होंने कहा है कि ऐसी महिलाओं को सार्वजनिक कुएँ व हैंडपंप से पानी भरने में भी कठिनाई होती है। कई समुदाय में लड़कियों का कान छिदवाना एक महत्वपूर्ण संस्कार है, जिसे भी नहीं करने दिया जाता है। यहाँ तक कि महिलाएँ और बच्चे जरूरी दस्तावेज के अभाव में सरकारी योजनाओं के लाभ से वंचित रह जाते हैं। राज्यपाल रविवार को निमित्त संस्था द्वारा खूंटी में आयोजित सामूहिक विवाह कार्यक्रम को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित कर रहे थे। विधानसभा का सोमवार को घेराव करेंगे आजसू पार्टी। आजसू पार्टी 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति लागू करने तथा ओबीसी के आरक्षण की सीमा बढ़ाने सहित सात मांगों को लेकर सोमवार को विधानसभा का घेराव करेगी। पार्टी ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। राज्य के विभिन्न जिलों से हजारों कार्यकर्ता इस घेराव कार्यक्रम में शामिल होंगे। पार्टी का प्रयास विधानसभा तक पहुंचने का होगा। हालांकि जिला प्रशासन ने भी कार्यकर्ताओं को धुरवा पहुंचने से पहले ही रोकने का पूरा इंतजाम किया है। धन्यवाद। हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या झारखंड में 1932 के खतियान लागू होना चाहिए। 1932 के खतियान लागू होने से युवाओं को कितना लाभ होगा। हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.